Prabhu Yishu मसीह के नाम में आपको अनुग्रह, शांति और आशीष मिले। Quo Vadis करके एक नॉवेल किताब लिखी गई थी अठारह ईस्वी में, और ये एक पोलिश राइटर के द्वारा लिखी गई थी जिनका नाम हेनरिक साइन क्विगिस था। थोड़ा मुश्किल नाम है, हेनरिक हेनरिक साइन क्विगिस। और ये मसीही इतिहास के बारे में इन्होंने एक नॉवेल लिखी थी। इस पे बाद में किसी ने एक फिल्म भी बनाई थी जिसको Quo Vadis के नाम से ही बहुत मशहूर हुई थी। तो इस कहानी में चीलो करके एक व्यक्ति है जो बड़ा दुष्ट व्यक्ति है और घूमता फिरता दार्शनिक आदमी था, चोर था, पीठ पीछे बात करने वाला व्यक्ति था और चिकनी चुपड़ी बातें करता था, अपना काम करवाता था और जो मासूम होते थे उनको फंसाकर उनके साथ विश्वासघात करता था। ये उसका कैरेक्टर था। और उसका एक दोस्त था जिसका नाम ग्लॉकुस था, और ग्लॉकुस ये Prabhu Yeshu पर विश्वास करता है और उस समय करीब साठ या पैंसठ ईस्वी के समय में Yeshu मसीह के विश्वासियों को रोम में सताया जाता था, मार दिया जाता था। रोम मसीह विश्वासी का विरोधी था। तो ग्लॉकुस ने Prabhu Yishu पर विश्वास किया, उसका जीवन बदला। तो चीलो ने अपने दोस्त के साथ विश्वासघात किया, उसको पकड़वा दिया कि देखो देखो ये Yeshu मसीह का विश्वासी है, और उसकी पत्नी और बेटी को गुलाम की तरह बेच दिया। और ग्लॉकुस का भी नंबर आया कि इसको भी मृत्युदंड मिलने वाला था। तो ग्लॉकुस को एक खंबे के साथ बांधा गया था, कईयों को बांधते थे, और उस पर एक राल लगाई जाती थी, क्योंकि वैसे शरीर पे आग लगती नहीं है आसानी से, उस राल वो आग पकड़ लेती थी।
और नीरो जो बादशाह था वो घूम रहा था उस इलाके में, बताते हैं वेटिकन के बगीचे, और वो देख रहा था कैसे कैसे Yeshu मसीह के विश्वासियों को सताया जा रहा है और मार, मारा जा रहा है। और चीलो इसके साथ साथ था, नीरो के साथ साथ चल रहा था। और जब नीरो इस खंबे के पास पहुँचता है जो ग्लॉकुस का होता है, नीरो तो व्यक्तिगत रीति उसको, उसको नहीं जानता था, लेकिन जब धुआँ थोड़ा इधर उधर हुआ हवा से, तो चीलो ने पहचाना कि ये तो मेरा दोस्त ग्लॉकुस है। और शायद उसने सोचा नहीं था कि मेरे दोस्त को इतना बुरी तरह ये लोग मारेंगे कि इसके शरीर को ही जिंदा आग लगा देंगे, बाँध के वो भी। और चीलो इस बात को सह नहीं पाया। वो इतना कायल हुआ, वो इतना अपने आप को दोषी महसूस किया कि उसने अपने हाथ अपने दोस्त ग्लॉकुस की तरफ उठाए और कहा कि ग्लॉकुस, Yeshu मसीह के नाम में मुझे माफ कर दे। और ग्लॉकुस ने करहाकर जितनी भी शक्ति से वो बोल सकता था, उसने कहा, मैं क्षमा करता हूँ। और एक अजीब रोशनी चीलो के चेहरे पर आ जाती है और वो घूमकर सबके सामने नीरो की तरफ उंगली उठाकर कहता है, यही है आग लगाने वाला, यानी यही वो दुष्ट व्यक्ति है जो ये दुष्टता कर रहा है। और बड़ी हड़बड़ी मच गई। नीरो को ये कहना कोई छोटी बात नहीं थी, लेकिन उस भीड़ में पौलुस करके एक Prabhu Yishu मसीह का सेवक था। वो चीलों को एकदम मिलता है और उसे कहता है कि Prabhu Yishu के पास इतना चौड़ा हृदय है कि वो तेरे इस पाप को भी क्षमा कर सकता है यदि तू सच्चा पश्चाताप करता है। पौलुस अपने आप में एक बहुत बड़ा Prabhu Yishu का पहले विरोधी रहा था, हत्यारा रहा था विश्वासियों का। इसलिए पौलुस चीलों को कह पाया कि प्रभु तुझे माफ कर सकता है। और अगले ही दिन चीलो भी गिरफ्तार हुआ और चीलों को भी वही सजा दी गई, क्योंकि उसने कहा, जो सजा Yeshu के विश्वासियों को देते हो वही सजा मुझे दो। और जब उसको खंभे पर बांधा जाता है तो जो लोग उसको बांध रहे थे और लोहे के चिमटे से उस पर घात कर रहे थे, उनके हाथ चूम कर उनको माफ कर रहा था, उनको कह रहा था, मैं तुम्हें माफ करता हूं। खुद जिसने क्षमा पाई थी वो अपने सताने वालों को भी क्षमा कर पाया और बड़ी शांति से उसने अपनी आंखें बंद की। जब Prabhu Yishu क्रूस पर कीलों के जरिए टांग दिया गया तो उसके दाएं बाएं भी दो क्रूस थे और उस पर दो डाकू थे और वो दो डाकू भी Prabhu Yishu का मजाक बना रहे थे। लेकिन थोड़ी ही देर में Prabhu Yishu के व्यवहार को देखकर, उसके शब्दों को सुनकर एक डाकू का हृदय बदल गया और उसने एक प्रकार से Prabhu Yishu से क्षमा मांगी कि प्रभु, जब तू आएगा अपने राज्य में तो मुझे स्मरण करना। और प्रभु ने कहा, आज ही तू मेरे साथ स्वर्गलोक में होगा। और ग्लाकुस जो चीलों का मित्र था, जिसके साथ विश्वासघात हुआ था, वो उसलिए दुख उठा पाया क्योंकि उसने अपने Prabhu Yishu, अपने स्वामी के दुखों को समझा था कि मेरे प्रभु ने मेरे खातिर दुख उठाया, मेरे पापों की सजा अपने ऊपर ली, तो अब अगर मुझे मेरे प्रभु के लिए दुख उठाना पड़ता है तो ऐसा ही हो, इसमें भी परमेश्वर की महिमा हो। और ग्लोकुस के पीड़ा को देखकर चीलों का दिल टूट गया, दुख और पश्चाताप से भर गया और चीलो क्षमा प्राप्त कर पाया अपने मरते हुए मित्र से। और क्योंकि वो क्षमा प्राप्त कर पाया, अब वो अपने सताने वालों को भी क्षमा कर पाया। और ये सारी क्षमा और क्षमा का भाव, क्षमा की आत्मा, ये एक स्रोत से बहकर मनुष्य पर आती है और वो है Prabhu Yishu मसीह।
क्रूस पर उसने पुकारा, ए पिता, इन्हें माफ कर, ये नहीं जानते ये क्या कर रहे हैं। ना केवल उनके लिए उसने प्रार्थना की, मेरे और आपके लिए भी उसने विनती की। जगत के लिए, जगत के पापों के लिए उसने प्रायश्चित किया। अब जो कोई पापी पछताप करके उसके पास आता है, Yeshu पर विश्वास करता है, परमेश्वर उसके पापों को माफ करता है और Yeshu का लहू उस पापी को उसके सब पापों से शुद्ध कर देता है। लेकिन प्रभु के लिए आसान नहीं था ये कह देना, पिता इन्हें माफ कर। उसको माफी देने के कार्य में अपने आप भयानक दुख और पीड़ा और सजा सहनी पड़ी। जो दंड मुझे और आपको मिलना था वो उसने सह लिया। अधर्मियों के लिए धर्मी ने, Yeshu ने दुख उठाया हमारे सब पापों के लिए एक बार और हमेशा के लिए। वो तीसरे दिन जी उठा और आज एक जीवित उद्धार करता है। हर एक पापी के हृदय पर खटखटाता है, कहता है, देख मैं तेरे द्वार पर खड़ा हुआ खटखटाता हूं। यदि मेरी आवाज सुनकर अपने द्वार को खोलेगा तो मैं भीतर आकर तेरे साथ भोजन करूंगा और तू मेरे साथ, मैं तेरे संग रहूंगा। तो इसलिए आज ही Prabhu Yishu से प्रार्थना कीजिए, उसकी क्षमा को अनुभव कीजिए। पापों में मर जाना भयानक बात है। नरक का दंड कोई बस की यात्रा जैसा नहीं है, वो अनंत काल का है। इसलिए मनुष्य इस बारे में गंभीर हो, आने वाले प्रकोप से बच जाए। Yeshu का नाम है बचाने वाला। Prabhu Yishu आपको आशीष दे।